डब्ल्यूएचओ ने शनिवार को मंकीपॉक्स बीमारी को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित किया। डब्ल्यूएचओ ने कहा कि मंकीपॉक्स के मामले 70 से अधिक देशों में फैल चुके हैं और ये सामान्य बात नहीं है। साथ ही डब्ल्यूएचओ ने इस बीमारी का टीका विकसित करने की जरूरत पर भी जोर दिया। डब्ल्यूएचओ की इस घोषणा से मंकीपॉक्स बीमारी का इलाज खोजने की दिशा में निवेश बढ़ सकता है। हालांकि डब्ल्यूएचओ की इमरजेंसी कमेटी के सदस्यों के बीच मंकीपॉक्स को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित करने को लेकर आम सहमति नहीं बन पाई थी। इसके बावजूद डब्ल्यूएचओ के डायरेक्टर ने अपने विशेषाधिकार का इस्तेमाल कर ये ऐलान किया। ये पहला मौका है जब डब्ल्यूएचओ चीफ ने इस तरह की कार्रवाई की है। इससे पता चलता है कि डब्ल्यूएचओ कोरोना वायरस के समय हुई गलती को दोबारा नहीं दोहराना चाहता है। उस समय भी आम सहमति नहीं बन पाने के कारण डब्ल्यूएचओ ने काफी देर से कोरोना वायरस को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी और फिर महामारी घोषित किया था, जिसे लेकर उसकी काफी आलोचना भी हुई थी। टेड्रोस ने कहा कि कम शब्दों में कहें तो हम एक ऐसी महामारी का सामना कर रहे हैं जो संक्रमण के नए तरीकों के जरिए तेजी से दुनिया भर में फैल गई है और इस रोग के बारे में हमारे पास काफी कम जानकारी है। साथ ही ये अंतर्राष्ट्रीय हेल्थ रेगुलेशन की सभी जरूरतों को पूरा करता है। उन्होंने कहा कि मैं जानता हूं कि ये कोई आसान या सीधी प्रक्रिया नहीं है और इसलिए इमरजेंसी कमेटी के सदस्यों के भिन्न-भिन्न विचार हैं। आपको बता दें कि मंकीपॉक्स वायरस कई दशकों से मध्य और पश्चिम अफ्रीका के कई देशों में मौजूद है और वहां इसके मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि अफ्रीकी महाद्वीप के बाहर इतने बड़े स्तर पर इसका प्रकोप अब से पहले कभी नहीं देखा गया था। इस बीमारी को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित करने का मतलब है कि मंकीपॉक्स का प्रकोप एक असामान्य घटना है और ये रोग कई अन्य देशों में भी फैल सकता है। साथ ही इसके रोकथाम के लिए वैश्विक स्तर पर एक संयुक्त प्रक्रिया की जरूरत है। इससे पहले डब्ल्यूएचओ ने कोविड नाइन्टीन, इबोला, जीका वायरस के लिए हेल्थ इमरजेंसी घोषित की थी। फिलहाल भारत में मंकीपॉक्स के चार मामलों की पुष्टि हुई है, जिनमें से एक देश की राजधानी दिल्ली और बाकी सभी केरल में रिपोर्ट किए गए हैं।